मेरा मानना है कि आने वाले समय में परिवर्तन होगा, बीजेपी हटेगी और मैंने नारा दिया है कि सबी दल साथ आएं, खास कर जो समाजादी पार्टी के साथ गठवंदन में थे, गठवंदन अस्ती हराओं का नारा देगा, जब अस्ती हरेंगे तभी भार्जे इंता पार हटेगी, और भार्जे इंता पार्टी हटने से ही देश खुशाली के रास्ते पर जाएगा, इनके पास नारे तो नए-नए हैं, अब कह रहे हैं कि डवलप्ट कंट्री का सपना देख रहे हैं, जिनके वचल में कोई दमलब कहने और कथनी में अलग-अलग हो, क्या कहा और क किया, इसका जन्ता को आकिलन करना पड़ेगा, और अभी लोग सवा में, जो नौजवान कूदे हैं, ये सरी बात है कि सुरक्षा और वहां पर सुरक्षा जो प्रधान मंती जी का दीम प्रोजेक्ट था, अगर दीम प्रोजेक्ट में जो लगवाब 25,000 रोड़ का बना है, वहां की सुरक्षा ऐसी है, तो मुझे लगता है कहीने कहीं साजिश भी है और स्रेंद भी है, क्योंकि कहीं इसी महाने सरकार के कोई तयारी तो नहीं है, कहीं internal security और सुरक्षा के महाने लोग को ड़्राने के तयारी तो नहीं है, एक तो सवाल वो खड़ा होता है, और दूस तो परिवार के सदसों ने बताया कि नौजवान दुखी थे, उन्हें रोज़गार और नौपरी नहीं मिल पा रही थी, इसी ही वज़े से गूंगी वहरी सरकार को जगाने के लिए वो नौजवान लोग समाने को दें